नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज और आप सभी देख रहे हैं Xmart Study का यूट्यूब चैनल। साथियों, परीक्षाओं में बार बार आए प्रश्नों का महाभंडारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर्स के, और बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है आपके आने वाले सभी एग्जाम्सों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। 2023 में आपकी जितनी भी परीक्षाएं होंगी सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अंत तक देखिएगा सभी साथी, और 60 क्वेश्चन है टोटल, 60 में से 30 क्वेश्चन आपको सही करने हैं। कितने क्वेश्चन आप करेक्ट कर पाते हो ये वीडियो के अंत में आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। साथियों, चैनल के अंदर हजारों वीडियोस और क्लासेस पड़ी हुई हैं, आप लोग सभी साथी जो हैं बारीकी से देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन है साथियों, क्लोरोफार्म का अनुसूत्र क्या होता है? तो देखिएगा, क्लोरोफार्म का अनुसूत्र क्या होता है, याद रखिएगा C H C L three. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। साथियों, क्लोरोफार्म, ठीक है, इसका उपयोग निश्चेतक के रूप में करते हैं किसी को बेहोश करने के लिए। आगे देखेंगे अगली क्वेश्चन, ये रही स्क्रीन पर। कोल्ड ड्रिंक का खट्टा स्वाद किसके कारण होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा, कोल्ड ड्रिंक का खट्टा स्वाद किसके कारण होता है? तो साथियों, फास्फोरिक अम्ल के कारण। Option number D right answer है। विश्व में ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का प्रथम मंत्रिवर्गीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व में ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का प्रथम मंत्रिवर्गीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? याद रखिएगा सिंगापुर में। Option number B right answer है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की पदावधि कितने वर्ष का होता है? तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालयों के न्यायाधीशों की जो पदावधि होती है साथियों 9 वर्ष का होता है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा द हेग में, द हेग नीदरलैंड में। भारत में रिमोट सैटेलाइट प्रोग्राम के जनक कौन है? तो देखिएगा, भारत में रिमोट सैटेलाइट प्रोग्राम के जनक किनको माना जाता है? तो के कस्तूरी रंगन जी को। Option number A right answer हो गया। आगे देखिएगा प्यारे साथियों, रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नेशिया किसे कहा जाता है? तो देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो रासायनिक रूप से milk of magnesia magnesium dioxide को कहा जाता है। Option number D right answer हो गया। साथियों, सभी साथी वीडियो को लाइक और शेयर करते करते रहिएगा। देखिएगा, टेलर घाटी किस देश में अवस्थित है? अच्छा क्वेश्चन है, टेलर घाटी किस देश में अवस्थित है? याद रखिएगा साथियों, ऑस्ट्रेलिया में। Option number B right answer है। भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ स्थापित हुआ था? तो देखिएगा, भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ स्थापित हुआ था? याद रखिएगा पुदुचेरी में। Option number B right answer है। सर्वाधिक अम्लीय वर्षा किस देश में होती है? तो देखिएगा, सर्वाधिक अम्लीय वर्षा जो है एसिड रेन, जो SO2 और NO2 के कारण होता है, ये किस देश में होती है? नॉर्वे में। Option number C Norway right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित वेधशाला किस देश में स्थित है?
तो साथियों विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित वेधशाला ये भारत में स्थित है। भारत में कहाँ? तो पुणे में। Next question, Indira Gandhi centre for atomic research किस राज्य में स्थित है? देखिएगा Indira Gandhi centre for atomic research किस राज्य में स्थित है? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में। कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो कार्यपालिका का प्रमुख जब भी पूछे ये क्वेश्चन साथियों आपको याद रखना है, कार्यपालिका का प्रमुख होता है राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति। जैसे कि अभी भारत के पंद्रहवीं राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्र देखिए राष्ट्रपति लोकसभा भंग करते हैं किसके तहत? देखिएगा राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं और वो भी प्रधानमंत्री की सलाह पर, जिसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद पचासी में किया गया है। तो प्रधानमंत्री की सलाह पर अनुच्छेद पचासी के तहत। देखिएगा कॉटस किस देश की विदेशी हवाई सेवा का नाम है? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया का। Option number B right answer है। बौद्ध धर्म कब बट गया था? तो देखिएगा बौद्ध धर्म कब बट गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बौद्ध धर्म साथियों चतुर्थ बौद्ध संगीत में बट गया था ना, ईस्वी की पहली सदी में, ठीक है, कनिष्क के शासनकाल में। किसके? कनिष्क के शासनकाल में। कहाँ पर? तो कुंडलवन में। कुंडलवन कहाँ है? कश्मीर में। कुंडलवन कश्मीर में दो भागों में बट गया था, एक हीनयान और एक महायान। आगे देखेंगे, भारतीय जागृति का जनक किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा साथियों, भारतीय जागृति का जनक राजा राममोहन राय जी को कहा जाता है। ब्रिटेन के मार्गरेट थैचर को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिएगा ब्रिटेन के मार्गरेट थैचर को लोह महिला के नाम से जाना जाता है। Option number B right answer है। भारत के किस राज्य में लाल मिर्च सबसे अधिक पैदा होती है? तो भारत के किस राज्य में लाल मिर्च सबसे अधिक पैदा होती है? याद रखिएगा साथियों आंध्र प्रदेश में। आगे देखिएगा, भारतीय प्रशासनिक सेवा किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी? तो भारतीय प्रशासनिक सेवा जो है किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, और देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस के। बौद्ध संघ में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या थी? तो बौद्ध संघ में शामिल होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा थी पंद्रह वर्ष। याद रखना option number A right answer है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो साथियों देखिएगा विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? याद रखिएगा ग्रीनलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, रबिया दुर्रानी किस मुगल शासक की पत्नी थी? तो याद रखिएगा रबिया दुर्रानी औरंगजेब की पत्नी थी साथियों, औरंगजेब। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिएगा किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? तो समुद्रगुप्त को। Option number C right answer है। गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किसने किया था? तो साथियों गिरनार पर्वत जो गुजरात में है, यहाँ पर स्थित सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किसने किया था? स्कंद गुप्त ने। Option number A right answer है।
आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा है? तो देखिए मलविका अग्निमित्रा, अभिज्ञान शकुंतलम और विक्रम मोर विक्रम मोर मोरिसियम, माफ करना, विक्रम मोरिसियम, ये सभी जो है कालिदास ने लिखा है, लेकिन जानकी हरण नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिएगा, गुप्त काल में वेश्यावृत्ति करने वाली महिलाओं को क्या कहा जाता था? तो गुप्त काल में वेश्यावृत्ति करने वाली महिलाओं को क्या कहा जाता था? याद रखिएगा गणिका। Option number C right answer है। गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? तो साथियों गुप्त राजवंश जो है किस लिए प्रसिद्ध था? तो कला एवं स्थापत्य के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी की मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहा जाता था? तो साथियों शिवाजी की मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को पेशवा कहा जाता था। Option number B right answer है पेशवा। हिंदी कविता के रीतिकाल का प्रथम कवि किसे माना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट साथियों देखिएगा, राइट आंसर हो जाएगा केशव दास को। Option number D right answer हो गया। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो देखिएगा बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान जो है ये साथियों किस राज्य में स्थित है? याद रखना कर्नाटका में। Option number C right answer है। सैंडविच किस द्वीप का पुराना नाम है? तो सैंडविच साथियों हवाई द्वीप का पुराना नाम है। Option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे जीवन से प्रकाश चला गया, यह किसने कहा था? तो ये साथियों किसने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? तो याद रखिएगा नेहरू जी ने गांधी जी की मृत्यु पर, जब महात्मा गांधी जी की मृत्यु हुई थी तो जवाहरलाल नेहरू जी ने यह कथन कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विष्णु शर्मा द्वारा रचित पंचतंत्र को कितने भागों में बांटा गया है? यहाँ पर दो क्वेश्चन बनता है। पहला तो ये कि पंचतंत्र के लेखक कौन है, रचयिता कौन है? तो विष्णु शर्मा, ठीक है। और पंचतंत्र को कितने भागों में बांटा गया है? याद रखिएगा साथियों पांच भागों में। Option number B right answer है। दस अवतार मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दस अवतार मंदिर जो है साथियों बेतवा नदी के तट पर स्थित है। Option number D right answer है। न्यूटन के सिद्धांतों की पूर्व कल्पना किस वैज्ञानिक ने की थी? तो न्यूटन के सिद्धांतों की पूर्व कल्पना ब्रह्मगुप्त ने की थी। Option number B right answer है। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में ऑक्सीजन को हवा में छोड़ा जाता है? देखिएगा साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित हुआ था? तो भारत का योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित हुआ था? देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों, भारत का योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा 1950 में।
भारत की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। आगे देखिए, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम भंडार, थोरियम का भंडार मौजूद है? तो याद रखिएगा साथियों, केरल में। Option number A right answer है। रंगभूमि किसकी रचना है? तो देखिएगा, रंगभूमि, कर्मभूमि, ये सभी मुंशी प्रेमचंद की रचना है। Option number C right answer है। मनुष्य के सूंघने की क्षमता को कौन नियंत्रित करता है? तो मनुष्य के सूंघने की क्षमता को कौन नियंत्रित करता है साथियों? घ्राणेंद्रिय पाली। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जनसंख्या के अनुसार सबसे लोकप्रिय शहर या शहरी समूह है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा option number C Mumbai. Congress का बेलगांव अधिवेशन कब हुआ था? तो साथियों, कांग्रेस का बेलगांव अधिवेशन 1924 में हुआ था। ये काफ़ी फेमस है क्योंकि इसकी अध्यक्षता की थी महात्मा गांधी जी ने। ठीक है, आगे देखेंगे अगली क्वेश्चन, भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों, भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। Option number A right answer है। कोयरा बांध किस राज्य में स्थित है? यह भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा, कोयरा बांध बिहार राज्य में स्थित है। सरदार पटेल प्राणी उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो साथियों देखिएगा, सरदार पटेल प्राणी उद्यान उद्यान जो है ये गुजरात राज्य में स्थित है। Option number B right answer है। मोहिनीअट्टम किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो मोहिनीअट्टम की बात करें साथियों, किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो जरूर याद रखिएगा, देखिएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा केरल का। गोरखपुर शहर निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? साथियों गोरखपुर नदी या माफ करना यार, गोरखपुर शहर जो उत्तर प्रदेश का प्रमुख शहर है, किस नदी पर स्थित है? तो राप्ती नदी पर। Option number D right answer है राप्ती। आगे देखेंगे, बक्सा वन्यजीव अभयारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों पश्चिम बंगाल में। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलाश सत्यार्थी को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो साथियों कैलाश सत्यार्थी को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? शांति के क्षेत्र में। इलाहाबाद बैंक की टैगलाइन क्या है? तो देखिएगा इलाहाबाद बैंक की टैगलाइन क्या है, याद रखिएगा विश्वास की परंपरा। Option number C right answer है। देखिएगा कोलेरू वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों देखिएगा कोलरू वन्यजीव अभयारण्य जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है। Option number B right answer है। माय लाइफ माय मिशन किस भारतीय व्यक्तित्व की आत्मकथा है? माय लाइफ माय मिशन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा बाबा रामदेव का। आगे देखिए सेक्टर 16 स्टेडियम ये इनमें से किस जगह पर स्थित एक क्रिकेट स्टेडियम है? तो साथियों सेक्टर 16 स्टेडियम जो कि एक क्रिकेट स्टेडियम है ये कहाँ पर स्थित है? तो पंजाब में। Option number C Punjab right answer है। बुलंद दरवाजा किस राज्य में स्थित है? तो देखिएगा साथियों बुलंद दरवाजा अकबर ने बनवाया था और ये उत्तर प्रदेश में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, लोधी गार्डन कहाँ पर स्थित है? तो साथियों लोधी गार्डन ये नई दिल्ली में स्थित है। Option number A right answer है। विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी साथियों। विश्व होम्योपैथी दिवस जो है 10 अप्रैल को मनाया जाता है। आगे देखिएगा, भारत का सबसे पुराना बांध कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों ये भी, भारत का सबसे पुराना बांध कल्लनई बांध। Option number C right answer है। उज्जैन किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो देखिएगा उज्जैन किस नदी के किनारे पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा सभी साथी, सिपरा नदी के किनारे पर। अंतिम क्वेश्चन इस क्लास का देखिएगा, मरीन नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? अच्छा क्वेश्चन है, सभी साथी देखिएगा। तो साथियों मरीन नेशनल पार्क ये गुजरात राज्य में स्थित है। साथियों ये 60 क्वेश्चन थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप कितने क्वेश्चन करेक्ट कर पाए हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। कमेंट बॉक्स में ये भी बताना ये क्वेश्चंस कैसे थे। सभी साथी लाइक कर दीजिए। चैनल के अंदर बहुत सारी प्लेलिस्ट बना दिया है, बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर दी हैं, आप लोग सभी साथी देख लीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।